आज सुनिए माँ की अनमोल ममता की कहानी, माँ तो पागल है। रात के डेढ़ बज रहे थे, फ़ोन की रिंग बजती है। सत्ताईस साल का अमन नींद से जागकर बड़ा ही खुश होकर फ़ोन को रिसीव करता है। खुश इसलिए होता है क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड बिना टाइम देखे ही कभी भी उसको कॉल कर देती है। फ़ोन की दूसरी तरफ़ से आवाज़ आती है, जन्मदिन मुबारक हो बेटा, आज मेरा बेटा पूरे सत्ताईस साल का हो गया है, मैं तो बहुत खुश हूँ। माँ की आवाज़ सुनते ही अमन के चेहरे के एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। वो गुस्से से बोलता है, माँ, तुझे समझ में नहीं आता क्या? इतनी सी बात के लिए मेरी नींद ही खराब कर दी आपने। यह बात तो तुम मुझे सुबह भी बोल सकती थी। इतना बोलकर वह फ़ोन काट देता है। थोड़ी ही देर बाद फिर फ़ोन की रिंग बजती है। अमन फिर से फ़ोन उठाता है और इस बार फ़ोन पर पापा होते हैं। अमन इस बार आराम से बात करता है। थैंक यू पापा, आपने मुझे बर्थडे विश करने के लिए फ़ोन किया, वो भी इतनी रात को। तब पापा कहते हैं, अरे नहीं बेटा, मैंने तुम्हें मुबारकबाद देने के लिए फ़ोन नहीं किया, बल्कि ये बताने के लिए फ़ोन किया है कि तुम्हारी माँ बिल्कुल पागल है। वो इतनी पागल है कि पिछले एक महीने से मुझे हर दिन तेरा बर्थडे याद दिलाती आ रही है। वो इतनी पागल है कि तू हमसे सैकड़ों किलोमीटर दूर है, फिर भी उसने यहाँ पर खुद अपने हाथों से तेरे लिए केक बनाया है। ऊपर से ये जिद कर बैठी है कि जब तक तुझे विश नहीं कर देती तब तक न खुद खाना खाएगी न मुझे खाने देगी। अमन सब ध्यान से सुन रहा था और उसे ये महसूस भी हो रहा था कि उसने अपनी माँ को फॉर ग्रांटेड ले लिया था। वो बोला, नहीं पापा, माँ बिल्कुल पागल नहीं है। पापा कहते हैं, नहीं बेटा, तो अपनी माँ के पागलपन को जानता ही नहीं, मैं जानता हूँ। वह तो सत्ताईस साल पहले ही पागल हो गई थी, जब डॉक्टर ने उसे कहा था या तो हम बच्चे को बचा सकते हैं या आपको। इस पर उसने बिना एक सेकंड भी सोचे बच्चे को बचाने का फैसला ले लिया और मुझे भी कसम देकर उस फॉर्म पर साइन करने के लिए मना लिया जिस पर लिखा था कि उसकी ज़िंदगी इस ऑपरेशन से खतरे में है और अगर उसे कुछ होता है तो वो डॉक्टर इसके ज़िम्मेदार नहीं होंगे। अब तू ही बता, बिना तुझे देखे जो औरत तेरे लिए मरने को तैयार हो जाए उसे पागल नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। इतना कहकर पापा ने भी फ़ोन रख दिया।
अमन ने भी अब यह महसूस किया कि वह जो कर रहा था वह उसकी भूल नहीं, गुनाह था। हाँ, एक बार किसी इंसान को दुख दो तो कोई बात नहीं, लेकिन भगवान को दुख देना गुनाह होता है और माँ भगवान से कम नहीं होती। पश्चाताप के आंसू उसकी आंखों से बह निकले। दोस्तों, यह हृदय को छू लेने वाली कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तथा मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके मेरा प्रोत्साहन कीजिए। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई और अनोखी कहानी के साथ। धन्यवाद।